नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी। बिहार में चुनावी जंग को लेकर सबसे बड़ा सेंटर, सबसे बड़ा हब जो बन गया है वो है बिहार। जी हां, चुनावी जंग का सबसे बड़ा सेंटर आखिर कौन है वैसा राज, नाम आता है बिहार का। बता दें कि बिहार की सियासत की चर्चा पूरे देश भर में हो रही है। मुख्य कारण है तेजस्वी प्रसाद यादव। यहां से इंडिया अलायंस की चर्चा कम, लेकिन tejashwiyadav की चर्चा जोरों शोरों से हो रही है। बता दें आपको कि लालू प्रसाद यादव की राजनीतिक सफर पर लेकर चले आपको तो लालू प्रसाद यादव एक ऐसे शख्स थे जब कोई भी मुद्दा वो निकालते थे अपने जुबान से तो वो चर्चा का विषय तो बनता था, लेकिन उस मुद्दे पर जनता जिस कदर तोते की तरह रटकर चुनाव जिताने के लिए मैदान में पहुंचकर मतदान करती थी तो वो लालू प्रसाद यादव के लिए फायदेमंद भी साबित होता था। अक्सर लालू प्रसाद यादव 2015 के तर्ज पर इस बार भी आरक्षण का मुद्दा जोरों शोरों से उठा रहे हैं, लेकिन लालू प्रसाद यादव लोकसभा 2024 के चुनाव में बैकफुट पर हैं। बैकफुट से लालू प्रसाद यादव सभी रणनीति को घुमा रहे हैं, ऐसे बदल रहे हैं जैसे कि एनडीए गठबंधन में सीधे-सीधे तौर पर निशाना लग रहा है। बता दें आपको कि लालू प्रसाद यादव जब भी कोई एजेंडा सेट करते हैं तो वो एजेंडा सिर्फ बिहार तक ही सीमित नहीं रहता है, बल्कि पूरे देश भर में चर्चा का विषय बन जाता है। जी हाँ, इस बार भी लालू प्रसाद यादव बैकफुट पर ही सही, लेकिन तीन मुद्दों पर वो अभी भी कायम है। पहला है आरक्षण, संविधान और तीसरा लोकतंत्र। इस मुद्दे पर लगातार लालू प्रसाद यादव एनडीए पर हमलावर नजर आ रही है। वहीं पर लालू प्रसाद यादव के चर्चित बेटे tejashwiyadav भी बिहार की सत्ता से लेकर देश भर की सत्ता में अपनी मौजूदगी जताकर यह साबित करने पर तुले हुए हैं कि इस बार की जीत जो है वो इंडिया अलायंस की होने वाली है और मुख्य चेहरा जो है वो tejashwiyadav ही रहने वाले हैं। बता दें आपको कि tejashwiyadav ने खुलकर ऐलान कर दिया है कि 4 जून को जो नतीजे आने वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया अलायंस के पक्ष में होने वाले हैं और tejashwiyadav वन मैन का प्ले यहां पर अदा कर रहे हैं। tejashwiyadav अक्सर देखा जाए तो जब भी वार्तालाप कर रहे हैं, लोगों के बीच जा रहे हैं, संपर्क कर रहे हैं, तो सीधे तौर पर उनके साथ कोई भी नजर नहीं आ रहा है इंडिया अलायंस के। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये भी बात हो जाती है कि tejashwiyadav यहां पर काफी नजर आ रहे हैं। वो इसलिए कि जब भी tejashwiyadav से सवाल जवाब पूछा जा रहा है, मांगा जा रहा है, तो tejashwiyadav लगातार एनडीए पर हमलावर नजर आ रहे हैं। tejashwiyadav का यहां पर भी मुद्दा है और यहां पर वो अपने पिताजी की तरह एमवाई समीकरण को छोड़ तमाम समीकरणों को लेकर इस बार चल रहे हैं।
बता दें कि तेजस्वी यादव ने साफ-साफ ऐलान कर दिया है कि इस बार का लोकसभा चुनाव मुद्दों पर ही टिका हुआ है। यहां पर आपको बता दें कि एनडीए लगातार हमलावर भी नजर आ रही है इंडिया अलायंस पर, खासतौर पर तेजस्वी यादव पर, और इसीलिए यह चर्चा हो रही है कि इस बार का लोकसभा चुनाव जो है वो वन मैन है, यानी वन मैन के तर्ज पर ही टिका हुआ है। देखा जाए तो एनडीए बनाम इंडिया अलायंस ना होकर एनडीए बनाम तेजस्वी यादव हो चुका है। वो ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव खुले मंच से ये ऐलान कर चुके हैं और जिनसे भी वो बात कर रहे हैं वो खुले तौर पर कह रहे हैं कि 4 जून को जो नतीजे आएंगे वो हमारे पक्ष में ही होंगे और इस बार केंद्र में जो सरकार बनेगी वो भाजपा की सरकार नहीं होने वाली। हालांकि जब तेजस्वी यादव से ये पूछा जा रहा है कि इंडिया अलायंस में वो कौन ऐसा चेहरा है जो केंद्र में बैठेगा, सरकार चलाएगा और सरकार की नीतियों पर बाकी लोग भी घटक दल जो है वो आगे बढ़ेंगे, उस पर तेजस्वी यादव अपनी चुप्पी साधे हुए हैं। तेजस्वी यादव का इस पर कोई बयान नहीं आ रहा। हालांकि उनका साफ कहना है कि इस बार हमारा मुद्दा बेरोजगारी, रोजगार, हिंदू मुस्लिम को दूर करना, मंदिर मस्जिद जैसे मुद्दों, गंभीर मुद्दों पर चर्चा बंद करवाना है और भाजपा की तुष्टिकरण की राजनीति को बंद करवाकर जुमलेबाजी को खत्म करवाना है। ये बात तेजस्वी यादव साफ तौर पर कह रहे हैं। यानी पिताजी आरक्षण, लोकतंत्र, संविधान, तो वहीं पर तेजस्वी यादव, उनके ये लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव रोजगार और बेरोजगारी को लेकर लगातार चल रहे हैं। तेजस्वी यादव का मानना है कि इस बार उनकी जीत, यानी ये सीधे तौर पर वो प्रत्यक्ष रूप से तो नहीं कह रहे हैं, लेकिन उनका यह मानना है कि इस बार की जीत उनकी रोजगार के मुद्दे पर ही टिकी हुई है और यहाँ के युवा भी उन्हें इसी मामले पर वोट देंगे, इसी मुद्दे पर वोट देंगे। आपको बता दें कि तेजस्वी यादव ने हाल फिलहाल में ही एक बयान दिया था कि नरेंद्र मोदी की सरकार में हमारे जो देश के युवा हैं, खासतौर पर बिहार के जो युवा हैं, वो उनकी उम्र जो है वो ओवर एज हो रही है, लेकिन नरेंद्र मोदी युवाओं के लिए कुछ भी नहीं सोच रहे हैं, ना ही उनके मैनिफेस्टो में युवाओं का जिक्र है। और खास तौर पर जिस हिंदी पट्टी में सबसे प्रमुख बिहार का क्षेत्र है, उस क्षेत्र में ना ही नरेंद्र मोदी आते हैं, तो आते भी हैं तो कभी जिक्र भी नहीं करते हैं कि बिहार को किस तरीके से बढ़ाना है, विकास के क्षेत्र में आगे पहुंचाना है। हालांकि वोट यहीं से वो खींचते हैं और यहीं के वोट पर वो जीतते भी हैं, लेकिन यहाँ की जनता मूर्ख है कि नरेंद्र मोदी को वोट दे रही है। तेजस्वी यादव की यही बयान पर लगातार सियासत छिड़ी हुई है। तो एनडीए के सरकार लगातार परिवारवाद पर, इंडिया अलायंस पर, खास तौर पर राजद परिवार पर हमलावर नजर आ रही है। देखिए, आपको बता दें कि तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि इस बार बहुजन, अगरा, पुअर आदि आबादी जैसे लोगों को लेकर, इस तमाम जातियों को लेकर, इस तमाम लोगों को लेकर चलना है और इन तमाम लोगों पर ही कहीं ना कहीं एनडी एनडीए जो है अपनी दूरी बनाती है और इन्हीं से अपनी वोटों को अपने तरफ करके जीत हासिल करती है। इन तमाम बातों पर तेजस्वी यादव ने कहा है कि हमने इस बार के लोकसभा 2024 के चुनाव में 30 प्रतिशत जो है महिलाओं को सीट दिया है। देश भर में अगर देखा जाए तो महिलाओं महिलाओं को कहीं ना कहीं तेजस्वी यादव ने प्रमुख चेहरे बनाकर आगे उभारा है और यही वजह है कि हम आधी आबादी को भी लेकर चल रहे हैं, अगड़ा पिछड़ा और बहुजन साथ ही पुअर समाज को भी लेकर चल रहे हैं। तेजस्वी यादव का कहना है कि भले उनके पिताजी एमवाई समीकरण पर टिके हों, लेकिन हमारा समीकरण इस बार पूरे बिहार को संपूर्ण रूप से लेकर चलना है और इन संपूर्ण में कहीं जो भी जो भी समीकरण आते हैं, जो भी जातियां आती हैं, जो भी पिछड़े लोग आते हैं, उनको लेकर चलना है और यही मेरा मुद्दा है। लेकिन सियासत इस पर तेज है। वहीं पर जब तेजस्वी यादव ने खुलकर नीतीश कुमार के सपोर्ट में नजर आए और ये भी कहते आए कि लगातार एनडीए जो है नीतीश कुमार पर दबाव बनाने की कोशिश कर रही है और नीतीश कुमार का जो जमाना है वो चला गया है। हालांकि तेजस्वी यादव ने ये कबूला भी है कि नीतीश कुमार के लिए आदर सम्मान मेरा उस प्रकार ही रहेगा जो कि देखने को मिला है, लेकिन नीतीश कुमार को ये लोग घुमा फिरा रहे हैं। एनडीए इस तरीके से नीतीश कुमार पर कब्जा कर लिए है जो कि नीतीश कुमार की बुद्धि जो है वो काम नहीं कर रही है। हालांकि एक तरफ पिताश्री यानी उनके तेजस्वी यादव के पिता लालू प्रसाद यादव और लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव, ये दोनों मिलकर बिहार की राजनीति को पूरे तरीके से सेट किए हुए हैं। इनका मानना है कि मुद्दों पर चर्चा नहीं हो रही है। लालू प्रसाद यादव भले ही रोजगार बेरोजगारी को कम भाव दे रहे हैं, लेकिन उनका तीन मुद्दा यानी कि मैंने जिस तरीके से पहले जिक्र किया है, संविधान, आरक्षण और वहीं पर लोकतंत्र के मुद्दे पर लगातार लालू प्रसाद यादव मुद्दा सेट किए हुए हैं और इसी पर वो जन जन जाकर लोगों के बीच में बातें रख रहे हैं। वहीं पर तेजस्वी यादव बेरोजगारी, रोजगार, हिंदू मुस्लिम और मंदिर मस्जिद पर टिके हुए हैं, यानी महंगाई और दवाई पर तेजस्वी यादव का इस बार का चुनाव टिका हुआ है। वहीं लगातार विपक्ष भी ये मान रही है और साथ ही जिस कदर से चर्चा का बाजार गर्म है कि इस बार का लोकसभा चुनाव वन मैन के तरफ होगा, यानी कि वन मैन चुनाव देख, देखने को मिल रहा है। वन मैन कौन मैन, ये सवाल सबसे ज्यादा सोशल मीडिया पर चल रहा है। सोशल मीडिया पर सवाल पूछा जा रहा है कि एनडीए पर भारी पड़ गए हैं तेजस्वी यादव, यानी वन मैन का जो नारा है वो तेजस्वी यादव पर सूट किया गया है। इस तरीके से सियासत काफी ज्यादा आगे बढ़ रही है। हालांकि आपका क्या कुछ राय इस मुद्दे पर, अपनी राय जरूर रखिए। चुनावी मुद्दों को लेकर आपकी क्या है राय है, प्रतिक्रिया है, सब कुछ आप हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखिए ताकि हम लोग उस पर विस्तार से चर्चा कर सकें। इस वीडियो को आप हमारे YouTube चैनल ek news24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।